नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। आइए आज हम सभी जानते हैं, दूध पीने के बाद गलती से भी न करें इन चीज़ों का सेवन, हो सकती हैं जानलेवा बीमारियाँ, ये बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है। आइए आज हम सभी इसी बारे में जानेंगे। कोई अगर आपको दूध पीने के लिए मना करे तो आपको हँसी आएगी, है ना? क्योंकि दूध में ढेर सारे तत्व मौजूद होते हैं जो कि हेल्थ के लिए ज़रूरी होते हैं। बच्चों के लिए तो दूध मानो जान होती है। हर माँ अपने बच्चे को दूध पीने की सलाह देती है। कई लोग तो ये भी मानते हैं कि दूध पीने से दिमाग तेज होता है। यही वजह है कि एग्ज़ाम के समय बच्चों को दूध दिया जाता है ताकि वो परीक्षा में अच्छे परिणाम ला सकें। आज हम आपको दूध से जुड़ी कुछ ऐसी जानकारी देंगे जो आपको पहले नहीं मालूम होगा। दूध पीना बिल्कुल गलत बात नहीं है, लेकिन इस दौरान आपको कई सावधानियाँ बरतनी बेहद ज़रूरी होती हैं, जिससे आप पूरी तरह से बेखबर हैं। बता दें कि दूध का सेवन करने से पहले या बाद में कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए, वरना मामला हाथ से निकल सकता है। दूध पीने के बाद या उससे पहले कुछ पदार्थों को नहीं खाना चाहिए। वैज्ञानिक भी मानते हैं कि दूध के बाद ली गई कुछ एक चीज़ें सीधे सीधे हेल्थ पर असर डालती हैं। ऐसे में आपको इससे बच कर के रहना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर वो कौन सी चीज़ें हैं जिसका सेवन करने से आपकी हेल्थ पर असर पड़ता है। तो चलिए अब हम आपको उसी के बारे में बताएँगे। दूध पीने से पहले या बाद में लिए गए कुछ खाद्य पदार्थ आपकी हेल्थ पर रिएक्शन कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। आइए अब हम सभी को उन खाद्य पदार्थों से रूबरू कराते हैं, यानी कि उनके नाम बताते हैं जो कि आपको नुकसान कर सकते हैं दूध के बाद या पहले लेने पर। तो देखते हैं क्या है। सबसे पहले मूली का सेवन। जी हाँ, मूली का सेवन दूध पीने से पहले या बाद में बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपको स्किन संबंधी रोगों से गुजरना पड़ता है। खासकर दूध पीने से पहले या बाद में खट्टा या नमकीन चीज़ों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये दूध में जहर का कार्य करते हैं। दाल का सेवन। जी हाँ, भारतीय घरों में दाल खूब पसंद की जाती है, लेकिन अगर आप दाल खाने से पहले या बाद में दूध पीते हैं तो आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। खास करके चना, मूंग और उड़द की दाल का सेवन करना बहुत ही ख़तरनाक माना जाता है। अगर आप इनका सेवन दूध पीने के बाद करेंगे तो आपको हार्ट की समस्या हो सकती है। इसके अलावा फलों का सेवन। फलों का सेवन करना बहुत लोग पसंद करते हैं। कुछ लोग तो दूध के साथ फलों का सेवन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन आपको इससे बचना चाहिए क्योंकि ये आपकी हेल्थ पर बुरा असर डालता है। स्किन के साथ कफ की भी समस्या हो सकती है। कटहल का सेवन। जी हाँ, दूध पीने के बाद या उससे पहले कटहल के सेवन से बचना चाहिए।
ऐसा करने से आपकी हेल्थ की समस्याएँ बढ़ जाती हैं। इन सब के अलावा नमक खाने के बाद भी दूध का सेवन कतई नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपको फ़ायदे की जगह नुकसान होता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए कि दूध के साथ या बाद या थोड़े पहले किन चीज़ों का सेवन न करें, नहीं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान होगा। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।